दोस्तों जो i20 का एर फिल्टर रहता है वो इस बॉक्स के अंदर रहता है सबसे पहले आपको इस बॉक्स को खोलना पड़ेगा दोस्तों जो ये एर फिल्टर है नया है लगबग तीन महीने पुराना है तो ऐसा कोई गंदा नहीं है दोस्तों अगर आप एर फिल्टर क्लीन करना चाहते हैं तो वैक्यूम क्लीनर से बहुत बढ़िया तरीके से क्लीन होता है क्योंकि जो गंदकी होती है वो इन फिंस में अटक जाती है तो और वैक्यूम क्लीनर से बहुत बढ़िया तरीके से साफ होती है आप इस तरीके से एर filter को clean कर सकते हैं इस तरीके से clean करने के बाद फिर से इसको install कर देते हैं तो दोस्तों मैं विदा लेना चाहूंगा फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ धन्यवाद